पुराने से पुराना दर्द हो या जैसे गठिया का दर्द हो, हाथ का दर्द हो, कंधे का दर्द हो, सिर का दर्द हो या फिर एक, एक प्रकार से हम कह सकते हैं कई सालों से आपकी बॉडी में दर्द बना रहता है, जिसकी वजह वजह से आपको काफ़ी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। तो इस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये ऑयल लगाने के लिए दिया जाता है। और इस ऑयल का उपयोग कहाँ कहाँ पर कर सकते हैं डॉक्टर के द्वारा और किन किन परेशानियों में ये ऑयल का इस्तेमाल करने के लिए मरीज़ को दिया जाता है। ये ऑयल दिन में कितनी बार लगाना है और ये ऑयल लगाने के बाद में क्या करना होता है, इसके बारे में पूरा डिटेल से जानकारी आज हम आपको हिंदी में देंगे। पुराने से पुराना दर्द हो या जैसे गठिया का दर्द हो, हाथ का दर्द हो, कंधे का दर्द हो, सिर का दर्द हो या फिर एक प्रकार से हम कह सकते हैं कई सालों से आपकी बॉडी में दर्द बना रहता है, जिसकी वजह वजह से आपको काफ़ी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। तो इस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये ऑयल लगाने के लिए दिया जाता है। और इस ऑयल का उपयोग साटिका की कंडीशन में किया जाता है, जिसको साटिका रहता है। और जैसे कि आपके शरीर में किसी भी प्रकार का दर्द है तो वो दर्द इस ऑयल से ठीक हो जाता है। और जैसे कि मांसपेशियों में काफ़ी समय से बहुत पुराने से पुराना दर्द है तो वो दर्द को भी ये ठीक करता है। या फिर आपके शरीर के जोड़ों में कहीं पर किसी भी प्रकार का दर्द है तो ये ऑयल लगाने से वो दर्द ठीक हो जाता है। और जैसे कि किसी के हाथ पैर के गांठों में बहुत लंबे समय से दर्द रहता है, जैसे कि लाठी डंडा का चोट हो या फिर गिरे परे का चोट हो, तो यानी ये हर प्रकार के दर्द को ये ठीक करता है। गाउट अर्थराइटिस की कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा ये तेल लगाने के लिए दिया जाता है, जिसे हम गठिया का दर्द कहते हैं। और जैसे कि अगर किसी के पीठ में, यानी हम कह सकते हैं पुराने से पुराना दर्द की समस्या रहती है, तो उस दर्द को भी ये ठीक करता है। वो चाहे लाठी डंडा का चोट हो या फिर गिरे परे का चोट हो या फिर वैसे अपने आप काफ़ी लंबे समय से दर्द हो रहा हो तो ये ठीक हो जाता है। जैसे कि हम इसका उपयोग दांत के बाहरी हिस्से पर हम कर सकते हैं और जैसे कि इसके अंदर नहीं करना है हमें, बाहरी हिस्से पर अगर दर्द की समस्या रहती है ओठों के पास में तो यहाँ पर हम लगा सकते हैं इस ऑयल को। और जैसे कि अगर कोई लकवा का पेशेंट होता है तो उसे भी ये ऑयल इस्तेमाल करने के लिए डॉक्टर देते हैं, उसमें यह अच्छा काम करता है। लगाना कैसे है चलिए जान लेते हैं। जैसे कि आप के पर्टिकुलर एरिया पर किसी पर भी जहाँ पर आपको दर्द की समस्या है तो वहाँ पर आप अपने हाथ में इस ऑयल को लेकर के उस पर्टिकुलर एरिया पर लगाएं और हल्के हाथ से वहाँ पर मालिश करें। जैसे कि आप इसे दिन में दो से तीन बार इसे वहाँ पर लगा सकते हैं, यानी सुबह दोपहर शाम आप इसे लगा सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा होता है और ये आपको जल्द से जल्द रिलीफ देने लगेगा। इसके अलावा अगर आपको और कोई दिक्कत कोई परेशानी है तो अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करके फिर कोई दवा लें। कोई भी दवा आप अपनी मर्जी से उपयोग ना करें।